दोस्तों, ये लव स्टोरी है रकेल और आरिस की। पर अगर अभी तक आपने इस मूवी सीरीज के पहले दो पार्ट्स नहीं देखे तो आई बटन पर क्लिक कर वो देख लीजिए। योशी की मौत के बाद आरिस डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए दूसरे देश चला गया था, तो पीछे से रकेल जो उससे नाराज थी वो ग्रेगरी के साथ रिलेशन में आ गई। ग्रेगरी रकेल का ख्याल रखता था, वो एक परफेक्ट बॉयफ्रेंड बनने की कोशिश कर रहा है। इसी के साथ साथ योशी ने रकेल की जो बुक पब्लिशर्स को भेज दी थी वो उन्हें बहुत पसंद आई। इस बुक का लॉन्च जल्दी होने वाला है, पर अब पब्लिशर चाहते हैं कि रकेल आगे की कहानी भी जल्दी लिख ले। अपोलो डैनियला सबने ये बुक देखी। यही मॉल में जब डैनियला एक लड़की के साथ फ्लर्ट कर रही थी, अपोलो को एक लड़का विक्टर मिला, पर छुट्टियां मनाने आरिस भी घर आ गया है। रकेल और आरिस ने ऐसे ही फॉर्मेलिटी करने के लिए थोड़ी सी बात की। एक मेले में जब रकेल ग्रेगरी के साथ घूम रही थी, वहीं एरिस वेरा के साथ था। ग्रेगरी मिलने के लिए रकेल को उनके पास ले जाता है। यहाँ उसे पता लगा कि वेरा और आरिस भी एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में आ चुके थे और वो जल्द ही एक साथ एक घर में शिफ्ट हो जाएंगे। यहीं हिदाल्गो मेंशन में हमें दिखा कि क्लोडिया आर्टेमिस के बच्चे की मां बनने वाली है। रकेल के घर उसकी मोम भी एक आदमी को डेट कर रही थी। सब लोग साथ में खाना खा रहे हैं, पर रकेल खुश नहीं। वो अपनी नोवेल में आगे क्या लिखे यही सोच रही थी। उसने आरिस को मैसेज किया कि तुम मुझे ऐसे इग्नोर क्यों कर रहे हो। आरिस ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है। वो दोनों एक दूसरे को अपनी अपनी विंडो से देखने लगे, पर तभी वहाँ ग्रेगरी आ गया। वो रकेल से बात करते हुए उसके कपड़े उतारने लगता है। इधर आरिस भी सेम वेरा के साथ कर रहा था। रकेल और आरिस चाहे अलग अलग इंसानों के साथ थे, पर वो सोच एक दूसरे के बारे ही रहे हैं। अगले दिन रकेल के घर पर क्रिसमस की पार्टी थी। ग्रेगरी ने इस पार्टी में आरिस और वेरा को भी इनवाइट कर लिया। रकेल उनके आने से अनकंफर्टेबल हो जाती है, फिर भी उन सब ने साथ में डिनर किया, पर इस पार्टी में अपोलो नहीं आता, वो उसी विक्टर के साथ था। वो दोनों भी साथ में शुरू हो गए। इधर पार्टी में ग्रेगरी की बहन सैमी रकेल के कमरे में जाती है। यहाँ उसे रकेल और आरिस की कुछ फोटोज मिली जो रकेल ने छुपा कर रखी हुई थी। वो सभी इसके बाद क्लब में गए। यहाँ डांस करते हुए आरिस और रकेल के हाथ एक दूसरे से टकरा रहे थे। ग्रेगरी की बहन ने ग्रेगरी को बताने की कोशिश की कि रकेल अभी भी आरिस से प्यार करती है, पर उसने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया। ग्रेगरी जब रकेल के लैपटॉप में उसकी आगे की लिखी नोवेल पढ़ने लगता है, यहाँ उसे दिखा कि रकेल अभी भी इसमें आरिस के बारे ही लिख रही है और वो सच में उसी से प्यार करती थी। दूसरी तरफ आरिस को भी पता लग जाता है कि वेरा उस पर चीट कर रही है और अगले दिन जब ग्रेगरी और रकेल आइस स्केटिंग करने गए, ग्रेगरी ने रकेल को गिरा दिया। रकेल के पूछने पर कि क्या हुआ, तुम ऐसे बिहेव क्यों कर रहे हो, ग्रेगरी आरिस की बात सामने ले आता है। उसके पूछने पर कि क्या तुम अब भी उससे प्यार करती हो, रकेल कुछ नहीं बोलती। ग्रेगरी रकेल को छोड़कर चला गया। रात को रकेल आरिस का दिया हुआ नेकलेस डाल लेती है। उसने अपनी खिड़की भी खोल दी। बारिश में से होते हुए आरिस उसके कमरे में आ गया। वो रकेल के गले में उसका दिया नेकलेस देखता है। दोनों रकेल और आरिस ने साथ में ये रात बिताई। आरिस ने रकेल से पूछा कि क्या तुमने मुझे याद किया, पर वो कुछ नहीं बोलती। आरिस वापस अपने घर चला जाता है। यहाँ उसके डैड और भाई दोनों सेलिब्रेट कर रहे थे।
उनकी कंपनी की वेरा के पेरेंट्स के साथ एक बहुत बड़ी डील होने वाली है, जिनसे उनकी कंपनी अल्फा थ्री जो पिछले बहुत सालों से लॉस में थी वो फिर से तरक्की करने लगेगी। आरिस के डैड उसे कहते हैं कि तुम्हारी पसंद बहुत अच्छी है। अगले दिन उनके परिवार का एक फोटो शूट हुआ, पर आरिस इसी सोच में था कि अब वो क्या करे। वो रकेल का वाईफाई कनेक्ट करने के लिए जब पासवर्ड हैक करता है, पासवर्ड में रकेल ने लिखा था कि मैंने कभी तुम्हें याद करना छोड़ा ही नहीं। दोनों रकेल और आरिस अपनी लव स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं। पहले की तरह दोनों एक दूसरे के साथ एंजॉय करने लगे। आरिस रात को वेरा के पास से उठकर रकेल के पास पहुंच जाता था। उसने उसे आइस स्केटिंग सिखाई, पर यहीं उन्हें ग्रेगरी की बहन एना देख लेती है। उसने पहले तो अपने भाई को उसके ब्रेकअप पर कंफर्ट किया, फिर अगले दिन जा रकेल को कहा कि आरिस बस तुम्हारा फायदा उठा रहा है। तो दूसरी तरफ अपोलो डैनियला को चीट कर रहा था। वो डैनियला के साथ जाने के प्लान कैंसिल कर विक्टर के साथ रह रहा है। आर्टेमिस भी क्लोडिया को एक नए घर में लेकर गया। उसने ये नया घर अपनी बेटी के रहने के लिए खरीदा है ताकि उसे हर चीज मिल सके। पर क्लोडिया अपनी बेटी को हिदाल्गो परिवार के अमीर लाइफस्टाइल में नहीं पालना चाहती। उसे उनके परिवार के तौर तरीके बिल्कुल भी नहीं पसंद। इधर जब आरिस रकेल के पास जाता है, वो उसका लाया गिफ्ट देखकर रोने लगी कि कब तक हम ये सब छुप छुपा कर करते रहेंगे। रकेल आरिस को कहती है कि या तो वेरा या तो मैं, उसे किसी एक को चुनना होगा। आरिस इसी सोच में पड़ गया कि अब वो क्या करे। अगले दिन हिदाल्गो परिवार वेरा के परिवार के साथ डिनर कर रहा था, पर क्लोडिया आर्टेमिस का फोन नहीं उठा रही। उसे तभी क्लोडिया की मोम की कॉल आई। क्लोडिया हॉस्पिटल में थी। आर्टेमिस उसके पास हॉस्पिटल जाना चाहता है, पर उसके पिता ने कहा कि नहीं, ये डिनर ज्यादा जरूरी है। उन्होंने आर्टेमिस को रोकने की कोशिश की, पर आर्टेमिस नहीं रुका। वो अपनी बेटी के लिए उनसे बेहतर पिता बनना चाहता है। आर्टेमिस हॉस्पिटल पहुंचा। क्लोडिया को ऑपरेशन थिएटर में ले जाया जा चुका था। इधर डिनर पर आरिस वेरा को बता देता है कि उसे पता था कि वेरा उस पर चीट कर रही है। यहाँ वेरा किसी और लड़के से प्यार करती थी और आरिस रकेल से, पर वेरा के पेरेंट्स उस लड़के से उसकी शादी नहीं होने देंगे क्योंकि वो उनके लेवल का नहीं है। आरिस ने वेरा को समझाने की कोशिश की कि हम अपने परिवारों की खुशी के लिए ऐसे नहीं रह सकते, हमें उन्हें सब बताना होगा। वेरा एक वक्त के लिए तो उन्हें सब बताने को मान गई, पर उनके सामने जा वो कुछ नहीं बोल पाती। ये देख आरिस यहाँ से निकल जाता है। दूसरी तरफ रकेल और डैनियला रकेल की बुक लॉन्च की पार्टी में थे। इस पार्टी में एना भी आई। पार्टी में पी पी कर रकेल टल्ली हो जाती है। उसने वॉशरूम जाते वक्त अपना फोन एना को पकड़ा दिया। तभी उस फोन पर आरिस का मैसेज आता है। वो रकेल का एक सिमेट्री में इंतजार कर रहा था, पर एना रकेल को वहां जाने से रोकने के लिए उसकी ड्रिंक में बहुत सी गोलियां मिला देती है। रकेल ने जैसे ही ड्रिंक पी, उस पर उन गोलियों का असर होने लग गया। वो आरिस के मैसेज का रिप्लाई तक नहीं कर पाती। रकेल यहीं बेहोश हो गिर गई। आरिस ने सिमेट्री में उसका इंतजार किया, पर जब वो नहीं आती, आरिस भी सुबह वापस जाने के लिए निकल गया। पर यहीं उसकी मुलाकात रकेल की मोम से हुई, जो बताती हैं कि रकेल तो रात से ही घर नहीं आई। आरिस कार में बैठे बैठे रकेल को कॉल करता है। कॉल से रकेल को होश आया, पर उसकी हालत इतनी बुरी थी कि वो कुछ नहीं बोल पाती। आरिस उस क्लब में पहुंचा जहां रकेल की पार्टी थी, पर रकेल चक्कर खाते हुए एक पूल में गिर जाती है।
आरिस ने अपनी क्लोरीन से एलर्जी के बावजूद भी पूल में कूद रकेल को बाहर निकाला, पर पूल में कूदने की वजह से अब उसकी हालत भी बहुत बुरी हो चुकी है। आरिस भी रकेल के साथ साथ बेहोश हो गया। उसकी आंख पाँच दिन बाद एक हॉस्पिटल में खुलती है। आरिस ने उठते ही रकेल के बारे पूछा। वो उसे हॉस्पिटल में ढूंढने लगता है। यही क्लोडिया भी थी और पीछे ही रकेल भी। वो दोनों एक हो गए। दोस्तों, इसी के साथ साथ ये मूवी सीरीज और रकेल की novel series through my window हुई यहीं पर खत्म। रकेल की नोवेल एक हिट साबित होती है। एना ने भी आ उससे माफी मांगी। पाँच साल बाद वो और आरिस एक नए घर में शिफ्ट हो गए। दोस्तों, आपको एक्सप्लेनेशन कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताएं। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।